नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको ऐलोवेरा के फ्लावर के बारे में कुछ ऐसी जानकारी दोंगी जो इससे पहले आपको पता नहीं होगी ये देखिए ये ऐलोवेरा का फूल है बहुत ही ज्यादा खुबसूरत लगता है और ये एक स्टिक से निकलती है और उसमें कई सारे चोटे चोटे औरेंज कलर के इसके फूल निकलते हैं देखिए दोस्तो जो एलोवेरा का फूल है इसके बारे में कई सारी ऐसी बाते हैं जो आपको पता नहीं होगी एलोवेरा का फूल है इसके बारे में कुछ अंदविस्वास भी जुड़ा हुआ है मैंने सुना है कुछ लोग कहते हैं कि जो इसका फूल होता है वो चार या पात साल में एक बार खिलता है लेकिन ऐसा नहीं है जब हमारा एलोवेरा का पौधा दो साल का हो जाता है उसके बाद से इसमें फ्लावर बनने लगते हैं यह देखिए यह मेरे एलोवेरा की पुराने स्टिक है जो कुछ टाइम पहले खिल चुकी थी और इसमें अभी विंटर सीजन में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है और एक प्लांट से दो या तीन इस्टिक निकलती है यह डिपेंड करता है कि आपकी जो प्लांट है उसकी ग्रोथ कैसी है मेरे जो एलोवेरा की प्लांट है इसमें हर सा और अल्का है तब भी इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। इंचि जो मेरे एलोविरा की प्लांट होती जो भी जाइधा है जैसे खाना ना पचना या फिर कबज या पिर आतों में घाऊ उसके लिए हम इसके फूलों का यूज करते हैं से फूलों कोा आप सलाद में मिक्स करके खा सकते हैं या फिर जब सबजी मिनाते हैं तो उसमें भी डाल के आप इसका सेवन कर सकते हैं सांथ ही दोस्तों जो इसके फूल होते हैं इसको आप समसों की तेल पर पकाके जो जोड़ों का दर्द होता है घुटनों का दर्द होता है उसमें भी यूज कर सकते हैं तो उससे भी इसमें बहुत ज़्यादा फाइदा मिलता है देखिए दोस्तों जो मेरे ऐलोवेरा के प्लांट हैं कितने ज़्यादा बड़े हो चुके हैं ये बहुत ही बड़े हो चुके हैं और जो इनका वेट है काफी ज़्यादा हो गया है इसलिए जो ये प्लांट है बिल्कुल तिर्चे-तिर्चे हो गए हैं और सांथी आप इनके फूलों को तोड़के जो भी आप तेल यूज़ करते हैं चाहे सरसों का हो या भी नारियल का हो उसमें डाल के आप धूप में रख सकते हैं और इससे सिर्की मालिस भी कर सकते हैं दोस्तों, कई लोग aloe vera के फूलों को सोने से महंगा बताते हैं. वो सिर्फ इसीलिए बताते हैं, क्योंकि इनमें काफी ज़्यादा गुण पाये जाते हैं. और ये जो पूल होते हैं, बहुती कम लोगों के वहाँ खिलते हैं. क्योंकि aloe vera के plant लोगों के घर में इतने healthy हो ही नहीं पाते छोटे-छोटे से plant होते हैं और वो कुछ time बाद वो plant खराब हो जाते है जब आपका plant इतना healthy होगा तभी उसमें flowering होगी इसी लिए इस flower को सोने से महंगा बोला जाता है और ये flower हर साल winter season में खिलता है और एक plant से एक flower ही नहीं खिलता अगर आपका plant अच्छा है तो उसमें से दो से तीन बार flowering हो जाती है मेरे भी एक एक plant में दो से तीन बार flowering होती है दोस्तों जब इसके जो ये फूल होते हैं खिलने से पहले इस तरीके से बंद रहते हैं तब आप इनको कच्छा तोड़के भी खा सकते हैं इसका हमारे सरीर में कोई भी नुकसान नहीं होता है तो दोस्तों ये थी aloe vera से जुड़ी हुई कुछ बात है अगर आपको मेरा एक वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद